Hi everyone, welcome to one line. मेरे नाम है नूर। गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप Canara Bank में सेविंग्स अकाउंट ओपन कीजिएगा, आपके सेविंग्स अकाउंट में आपको मिनिमम कितना बैलेंस मेंटेन करके रखना है ताकि आपके अकाउंट से बैलेंस नॉन मेंटेनेंस के कारण पे चार्जेस डिडक्शन ना हो। गाइज, आपको जानकारी रखना है कि Canara Bank में different types of savings account मौजूद है। जैसे कि राइट now आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है कि कुछ ऐसे भी सेविंग्स अकाउंट हैं जिसमें चार्जेस बैलेंस नॉन मेंटेनेंस के कारण पे लागू नहीं किया जाता है, जैसे कि Canara basic savings bank deposit account, Canara small savings bank deposit account, N S I G S E, P M J D Y, staff, pensioners, senior citizen, non resident, Jeevan Dhara, S B power plus, payroll account, Gen Y, S B defence account and Canara champ account. अगर इस टाइप के सेविंग्स अकाउंट आपके पास मौजूद है तो इसके लिए आपको कोई भी चार्जेस नहीं देना पड़ेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं क्लियर तरीके से बताया गया है कि जो रेगुलर सेविंग्स बैंक अकाउंट है इसमें आपको एटलीस्ट फाइव हंड्रेड रुपीज़ मेंटेन करके रखना है अगर आपके अकाउंट रूरल एरिया में अवेलेबल है। यानी कि आपको जानकारी रखना है कि आपके सेविंग्स अकाउंट में कितना बैलेंस मिनिमम रखना है, ये कम्प्लीटली डिपेंड करता है कि आपके बैंक ब्रांच कौन सा एरिया में लोकेटेड है। आपके बैंक ब्रांच अगर रूरल एरिया में है तो आपको डेफिनेटली फाइव हंड्रेड रुपीज़ मेंटेन करके रखना है, और अगर आपके bank branch semi urban, urban या मेट्रो एरिया में है तो आपको एक हज़ार रुपया बैलेंस मिनिमम बैलेंस के तौर पे मेंटेन करके रखना है। अगर आप मेंटेन नहीं कर पाते हैं तो यहाँ पे क्लियर तरीके से बताया गया है कि आपके जो चार्जेस होंगे वो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ से लेके शुरू करके फोर्टी फाइव रुपीज़ तक होंगे। ये डिपेंड करता है कि आपके बैलेंस में कितना शॉर्टफॉल हो रहा है। जितना ज़्यादा शॉर्टफॉल होगा उतना ही ज़्यादा चार्जेस होंगे। चार्जेस मिनिमम ट्वेंटी फाइव रुपीज़ से लेके शुरू करके मैक्सिमम फोर्टी फाइव रुपीज़ तक होगा। और आपको जानकारी रखना है कि इस अमाउंट के ऊपर एट्टीन परसेंट जी एस टी भी लागू होगा, यानी कि अगर पच्चीस रुपया चार्ज हो रहा है तो उसमें प्लस एट्टीन परसेंट जी एस टी भी लागू होगा। तो इसी के लिए आपको ध्यान रखना है कि आपके जो सेविंग्स अकाउंट है इसमें आपको प्रॉपर तरीके से बैलेंस मेंटेन करके रखना है ताकि आपके अकाउंट से बैलेंस नॉन मेंटेनेंस के कारण पे चार्जेस डिडक्शन ना हो। Guys, I am sure you liked this video. Please subscribe this channel for more updates. Thank you so much.